नमस्कार आप देख रहे हैं नीज़ वोच इंडिया मैं हूँ आपके साथ पंकची आदब करते हैं बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी ख़बर के साथ तो नू में नहीं मिली है ब्रेज मंडल यात्रा को अनुमती इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं जो आपर हर्याना के सीम मनोहल लाल का एलान और जहांपर उन्होंने कहा कि नू में कल बंद रहेंगे सब भी स्कूल और कॉलिज प्रिशास्वन ने जारी किये हैं आदेश और इसी के साथ आपको बता दे कि इंटरनेट सेबा भी 29 अगस तक बंद रहेंगी बड़ी ख़बर आपको बतारे हैं जो आप नू में नहीं मिली है अनुमती नूमें नहीं मिली है ब्रजमंडल यात्रा को अनुमती इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बतारे हर्याना के सीम अश़ा का एलान और इसी के साथ आपको यह भी जान कर दे दे कि नूमे कल बंद रहेंगे सभी स्कूल और कॉले प्रिशासन ने जारी किये हैं आदेश इसी के साथ 29 अगस्त तक सभी इंटरेट से वाई भी बंद रहेंगे इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहें जहांप अनू इस वक्त की बड़ी खबर आपकी टीरी स्कीन पर जहांपर बता दे कि हर्याना के नूमे नहीं मिली है ब्रज मंडल यात्रा को अनूमती हर्याना के सीम मनोहा लाल खटर का एलान नूमे कल बंद रहेंगे सभी स्कूल और कॉलिज और इसी को लेकर आप प्रिशासन ने जार जारी किये हैं आते इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं तो नूमे नहीं मिली ब्रज मंडल यात्रा को अनूमती हर्याना के सीम मनोहा लाल खटर ने भी अब इस मामले को लेकर एलान कर दिया है और नूमे कल बंद रहेंगे सभी स्कूल और कॉलिज इसी के साथ म इंटरनेट से वाई भी बंद रहेंगे प्रशाफन ने जारी किये हैं आदे इस इस वक्त की बड़ी कबर आपको बता रहे हैं जहां पर आपको बता दे कि हिंदू संगठन की तरब से ब्रज मंडल यात्रा को निकालने के एलान किया गए तो उसके बाद अब ब्रज मंडल यात्रा को अनुमती नहीं मिली है अनुमती नेक्ट की जो विदा है वो आज 12 वजी से लेके 28 तरीक के 12 वजी तक बंद कर देखें और हमने बुटी मजिस्ट्रेट पुले अरिया के अंदर अपर्ट की साथ पुलिस पार्टी के साथ वो अपने अरिया में पेट्रूम करें अनुमें हिंदू की दार्मे की यात्रा पर कटरपन्ती मुसल्मानों के हमले के बाद अदूरी रह गई थी जलाविशे की यात्रा को सावन के आखिरी सोंबार को पूरा किया जाएगा इसी को लेकर आमारी खास रिपोर्ट देखिए कटरपन्ती मुसल्मानों द्वारा हिंदू के हर्त्योहार पर प्रहार करना आम बात है चाहे राम नव्मी पर शोभा यात्रा हो या चाहे हनुमान जयन्ती हो लगातार हो रही जिहादियों द्वारा पत्राब से कोई भी हिंदू नहीं डरने वाला है जिसके चलते नुह में हिंदू की धार्मे की यात्रा पर कटरपन्ती मुसल्मानों के हमले के बाद जलविशे की यात्रा पूरी करने का निर्ने लिया गया है जिसको इस सावन के आखिरी सोंबार को पूरा किया जाएगा विश्म हिंदू परिशत ने एलान किया है कि सावन के आखिरी सोंबार को नलण में महादेब के जलविशे की साथ प्रजमंडल यात्रा फिर से शुरू होगी विश्म हिंदू परिशत का ये भी कहना है कि फ्रोजपुर जिर्का में जलाबी शेक के बाद पुनाना के सिंगार मंदिर में जलाबी शेक तक ये यात्रा अनवरत रूप से जारी रहेगी विश्म हिंदु परिशत के इस एलान के बाद प्रिशासन ने हरियाना सरकार को पत्र लिग कर इंटरनेट पर बेन लगाने की भी स्तिफारिश की है इसी बीच एक हिंदु संगठन को यात्रा करने का आडियक से हमले की धमकी मिली है इस बीच विश्म हिंदु परिशत के रास्टे संयुक्त महामंत्री सुरेंद्र ज्यहन का कहना है कि नुह में 28 अगस्त को पूरे दलबल के साथ ब्रजमंडल शुबायात्रा निकाली जाएगी इस बारे में प्रिशासन को भी सुचित कर दिया गया है बतादे कि इस यात्रा में लोगों की संख्या को कम या जादा किया जा सकता है लेकिन यात्रा को पूरा हर हाल में किया जाएगा जिहादियों पर लगातार हो रही बुल्डोजर से कारवाई के बाद भी उनके कान पर जू तक नहीं रेंगी है बतादे कि इस बीच विश्प हिंदू तक्त के अंतरास्टे पिर्मुक और एंटी टेररिस्ट फ्रंट ओफ इंडिया की अध्यक्ष विरेश्ट शंडियाल को भी धमकी मिली है कि अगर नलहड महादेब में फिर से किसी यात्रा को निकालने की कोशिश की गई तो उसे आर्डी एक्स से उड़ा दिया जाएगा इस मामले में उन्होंने पुलिस में भी शिकाय दर्ज कराई है उन्होंने कहा कि धमकी देने की वज़ा से हम पीछे नहीं हटेंगे विरो रिपोर्ट न्यूज वोच इंडिया और रुख करतें इस बक्त की बड़ी खबर का जेपी नड़ा का आज उत्रा खंड का दोरा रहने वाला इस बड़ी खबर आपको बता रहें कि लोग सबा चुनाप को लेकर अज बैठक के शामिल रहेंगे इस बड़ी खबर आपको बता रहें जोहांपर जेपी नड़ा का आज उत्रा खंड का दोरा रहने वाला है और इसी के साथ आपको ये भी जानकारी देदे कि कोरकमेटी की आज बैठक करेंगे और इस बैठक में लोगसभा चुनाव को लेकर मन्थन किया जाएगा और इसी के साथ में मुख्य मंत्री सांसद सहीत अन्य सदस से भी शामिल रहेंगे बड़ी खबर आपको बता रहें जहाँ पर आज उत्राखंड में कोरकमेटी की बैठक होगी जेपी नड़ा का आज उत्राखंड का दोरा है और इस दोरान आपको ये भी जानकारी देदें कि कोरकमेटी की बैठक करेंगे और इस बैठक में लोगसभा चुनावों को लेकर मन किया जाएगा इसी के साथ आपको ये भी जान कर देदे कि इस कोर कमेटी की बैटक में मुख्य मंत्री सांसा सहीत अन्य सदस्स से भी शामिल रहेंगे इस बड़ी ख़बर आपको बता रहे है उत्राखंट से जहां पर आज जो जेपी नडडा का उत्राखंट का दोरा रहने कि इसको लेकर क्या कुछ खास अब्डेट आपको बताना चाहता हूं कि भार्ट के जन्ता पार्टी की जुराश्प्या देख्श है इनको एक दिवस्ते दोरा आज उत्राखंट में रहेंगे और सब्सक्राइब बड़ी बात है कि आज कोर्स कमीटी की बैठाक लेने के साथ ही वो कहीं महस्ता पूल कारेक्रमों में भी सिर्कत करेंगे तो इस दोरे की सुराख अड़वारिश्पी जो रिश्यकुल विश्विश्विश्विजाल है वहां पर पौदारूपों के साथ किया जाएगा और वहीं पर ऑडिटोरियम वहां पर एक कारिकरम को संभूदित करेंगे और इसके बाद तकरिवन तीन से और पांच बजे तक के बीच में अड़ड़ा एक लिजी होतल में जो प्रदेश की कोर कमीटी है उसकी बैठाक लेंगे जिसमें बास्पा के प्रदेश सद्यक्स मेहंदरवाट मुख्यमंदरी पूर्वसीम और संसाथ सई तमाम वो सदस्य मौजूद रहेंगी जो कोर कमीटी के भी है और जो बास्पा कारे करता है वो इस बैठाक में प्रतिभाग करेंगे और साथी साथ वह आच शाम को हरिदौर में जो हरकी पैड़ी है वहां पर गंगा आर्थी में सामिल होंगे प तकरीवन देश रण अड़ दउन को लेकर मंतर्च क सिया जाए कंगी जिन टेश वाह बात साथ से वोटर में उत्रग्ण में चलाया है तो हर बूत पर दशाजार वोटर को जोड़ने का एक लक्शे है उसको लेकर भी यहां पर बैटक करेंगे तवाम तरीके से दिखा जाए क्योंकि नगर में काई चुनाओं आने वाले हैं लोग सबा की चुनाओं आने वाले हैं तो इसको लेकर भी कही ने कहीं यह एक महस्वफून बैटक मानी जा रही है और इसी को लेकर जेपी नट्टा का यह एक महस्वफून दौरा उत्रखंट का रहने वाला है पर ज्ञादा बीज़ेपी फोकस कर रही है चाहे शोशल मीडिया के जरीए से हो यह जमीनी इस्तर के जरीए से हो तो क्या उत्रा-खड में भी कुछ ऐसा निकल कर सामने आ रहा है क्योंकि जिससरीके से यूपी की बात की जा तो सोशल मीडिया को लेकर यूपी में भी जो बीजेपी के दिग्गा जब उत्रेंगे तो क्या उत्राखण में भी इन सभी मामलों पर भी मन्थन हो सकता है आज कोर कमेटी की बैटक में इमांचु निश्ची तूरूप से बैटक में यही निनने लिया जाएगा कि आगामी आने वाले पालिटी की कारेकरम किस तरीके से द बीजेपी के पाले में आये और विपक्षी दल के खाते में एक मिन जाए ऐसे में कहीं न कहीं एक कार्य योजना बीजेपी बना सकती है इसके बाद अब लोग्सबच जचनाव के दौरान में जाइंस से बाते कि प्रद teddy करेंगी कि यहां पर यहिली संभूतित करेंगी। तूरू एसरे से कई-ने कहीं डेखा लारेकी जो विदान सभा के चुनाव हुए जहां पर बीजेपी हारी है आखिरकार क्या वज़ा रही है इन सब चीजों का मंतन आज कोर कमेटी की बैटक में होगा ताकि लोग सभा पर उसका असर ना पड़े इस चीजों को साफ का गया था कि जो पेई सीटें बाजपाने हारी है तो कहीने कहीन वज़ें से हारी है क्या कारण रहे हैं वहाँ पर क्या अंतिन छोर तक बैशे जैसी तक केंडर सरकार की राज्य सरकार की यूजन नहीं पहुंच पाई है क्या ऐसे में देखने वाली सबसे बड़ी बात है कि इन सभी को लेकर जो बाजपा लगातार दावा करती है कि अंतिन छोर तक हम लोग केंडरी की यूजना को पहुंचाने में लगे हैं अंतिन छोर के विश्की तक तो क्या ऐसे में अब बाजपा के जो सांसद हैं यहाँ उन से एक अलग बैठाट ली जाएगी क्योंकि सांसदों को जिम्मेदारी दीजिए कि क्या कारण रहे उनको पहचानने के उनके कारण चानने के तो कही ने कहीं एक्से में यह बहुत एम रहने वाली है क्योंकि लगातार देखा जा रहे कि बीजेपी यूआँ को अपनी औ पुद्कर्सिं धामी यहां पर लेकर आए कहीं उत्ते युवाओं को एक आज देखी तो ऐसे में युवाओं को अपनी और आकर्सित करने के लिए कहीं ने कहीं पाचपा लगातार कोशिस कर रही है जोरान की है तो बड़ी खबर आपको बता रहे है जहां पर बता दे कि टीम ने जोरान बड़ी कारवाई करते हुए और असम राइफल्स ने मेक बुक के पास में जोरान चापे मारी की है दस लाग की बिदेशी सिग्रेट भी जब्त की गई है और साथी बता दे कि टीम ने बिदेशी बिदेशी बियर के 124 केस की बरामत भी की है खबरों मा आगे बात करते हैं जहाँ पर जी ट्वंटी शिखर सम्मेलन से पहले दिल्ली पुलिस ने कारकेड रिहरसल किया है ताकि 8 सितंबर से 10 सितंबर तक कोई भी परिंदा पर न मार सके पुलिस ने कई रूट्स पर ट्रैफिक डाइवर्जन की भी बात कही है दिल्ली पुलिस ने ट्रैफिक एडवाईजरी जारी कर कहा है कि आज सुभा 9 बजे से 12 बच कर 30 मिनट तक कई जगहों पर ट्रैफिक डाइवर्ट किया गया है और कई रूट्स भी बंद किये गए हैं इसी को देखते हुए दिल्ली वालों को ऐसे रूट से बचने की सलहा भी दी गई है इसके साथ ही G20 शिखर सम्मेलन के दुरान दिल्ली में 8 से 10 सितंबर तक यानि की तीन दिनों में 80 से ज़ादा उड़ानों को भी रद किया गया है ये सभी दिल्ली आने वाली या दिल्ली से जाने वाली घरे लूड़ाने है तो G20 शिखर सम्मेलन को लेकर पिट शासन काफी अलट नजर आ रहा है और दिल्ली की अगर बात की जाए तो आज कई ऐसे ट्राफिक रूट से जिनको डाइवर्जन भी किया गया है और साथ ही आपको बता दे कि दिल्ली पुलीस का कार के रिहरसल भी जुरान देखने को मिला है जहां पर पुक्ता किस तरीके से इंतजाम किये जाए इन सभी के बारे में भी रिहरसल के द्वारा जानकारी दी गई है और इसी खबर पर मेरे सही होगी अबनेंदर मेरे साथ फॉन लाइन पर जूट चुके है अबनेंदर दिल्ली में जीट्वन्टी सिखर सम्मेलर होने वाला है इसको लेकर दिली पुलिस की क्या कुछ खास तैयारी जिएcha राजधानी दिल्ली में सितंबर महिने में G20 समपने जाए चारा यह समिट को लेकर जो ढिली पैस्कों पोरी कर लोंगें G20 कोति समपने कंदे श्रकार ने actors 8-9 सारीकी छुष्टीं आलान किया दिली सरकार है हम तीडिके Cane सभी दुफतर भी इन 3 दिनों में बंद रहेंगे और इसके साथ ही सभी इस बंद रहेंगे तिल्ली पुलिस जो हैं तमाम जो एडवाइजर है वो भी जारी कर दिया तिल्ली पुलिस की तरफ से साफसर से एकागारा जी टॉन्टी को लेकर स्यारी पूर कर ले गई है अब निंद्र आगर बात की जो है क्योंकि आज भी एक ख़ब निकल कर सामने आई कि सुभा नो बज़े से लेकर साड़े बारा बज़े तक के कही ऐसे रूट हैं जिनको डाइवर्जर इस दौरान उनका किया गया है तो ऐसे कौन-कौन से रास्ते हैं कर बंद रास्तों की जानकारी साजा किया अगर आगर 10 सितंबर के बीच प्रगति मैदान के आगपास के रास्ते से पौन पर सल्च करते हैं तो ओछेतर आपको बंद देखेगा अगर आप कोई नई दिल्ली इलाचे में होता है हुआ दिल्ली के अन्य हिस्सों में जाना चाहता है तो मैप उसे नए विकल तुमारिक से दिखाएगा रास्ता दिखाएगा और इसके अलाबा या तायार्स पौलिस अपनी डेप साइट पर वह सोसल मीडिया के माद्दे से जानकारी साजा की है और इस दुरान जिस तरीके से जी ट्वंटी शिखर सम्मेलन को लेकर इमर्जनसी जो रास्ते हैं वो भी बनाए गए हैं तो उनको लेकर किस तरीकी की तैयारी दिल्ली पुलिस की बिल्कुल देखे जिस तरीके से अमर्जनसी अगर बात करते हैं उन्होंने बताया दिल्ली पुलिस जो है स्वास्ते सेवाओं को ध्यान में रखते हुए एक इम्बुलेंस आयता नियंतरन कच जो है सुगिदा बनाया गया वो साथ सितंबर की रात बारा बज़े से क्यारा सितंबर रात बारा बज़े तक सुरू करने चा रही है या पुलिस के घर में भी मौजूद रहेंगे और इस तरीके की तमाम जो आमर्जनसी किसी तरीके की हो सब्सक्रानों की आवा जाई को बेहतर ठंक से पूरा किया जाए और दूसरी तरफ पाहन चालों को कम से कम परिसानी का सामना करना पड़े उन्होंने बताया कि दिल्ली पुलिस के किसी भी हिस्टे में मेट्रों से सपर करने पर पाबंदी नहीं होगी नहीं दिल्ली इलाग साथ से लेकर दस के देख में जिस तरीके से क्योंकि तमाम जो बाहर के महमान आएंगे उनके लिए वो इस पेसल उड़ाने होंगे और उसके बाद अगर कोई और आना चाहता था इंडिया तो इसके लिए वो पाले जो है वो पैंसिल करने पड़ें जी ट्वंटी इंडिया के अध्यक्स एन चंदरशेकरन ने भी कहा है कि उनका जो विशेश सभी वेविसाओ के लिए जिम्मेदार प्वेरित नविन टिकाओ और इसी के साथ में न्याय संगत पहुँचे सुनिश्चित करने पर भी किंद्रित है